एयरपोर्ट ट्रेन के बाद अब हाईवे बेचेगी मोदी सरकार। कांग्रेस नेता बोले, शुक्र है लोगों की किडनी नहीं बेच रहे हैं। केंद्र में सत्तारूढ़ मोदी सरकार देश को बेचने की पूरी प्लानिंग कर चुकी है। साल 2014 में सत्ता संभालने के बाद मोदी सरकार ने कई सरकारी संस्थानों का निजीकरण कर दिया है। अब खबर सामने आ रही है कि मोदी सरकार देश की कई संपत्तियाँ बेचने को तैयारी में जुटी हुई है। खबर के मुताबिक मोदी सरकार ने टेलीकॉम टावर, रेलवे, हाई हवाई अड्डे, transmission line, gas pipeline, PSU समेत कई सरकारी संपत्तियों को बेचने या फिर लीज पर देने का फैसला ले लिया है। दरअसल इन सरकारी संपत्तियों को बेचकर मोदी सरकार को अगले चार सालों में साठ खरब जुटाने होंगे। इस संदर्भ में देश के वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने रोड मैप भी जारी कर दिया है। मोदी सरकार द्वारा लिए गए इस फैसले का विपक्षी दलों द्वारा कड़ा विरोध किया जा रहा है। कांग्रेस पहले भी कई बार मोदी सरकार प्रदेश के पूंजीपतियों को हाथों बेचने का आरोप लगा चुकी है। इस कड़ी में अब कांग्रेस नेता श्रीनिवास बीवी ने भी कड़ी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने भाजपा पर निशाना साधते हुए ट्वीट किया है। कांग्रेस नेता ने लिखा है, अब बिकेंगे हाईवे भी, शुक्र है सरकार की नजर आम जनता की किडनी तक नहीं पहुँची है, नहीं तो वो भी बेच डालेंगे ये हुक्मरान। आपको बता दें कि देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन प्रोग्राम की शुरुआत की है। इस मोदी सरकार की चार साल की योजनाओं के हिसाब से बनाया गया है। नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन में मोदी सरकार ब्राउनफील्ड इंफ्रास्ट्रक्चर एसेट के पैसे जुटाएगी। दरअसल मोदी सरकार का कहना है कि कोरोना महामारी की वजह से सरकार की आर्थिक स्थिति काफी खराब हो गई है। सरकार इस वक्त पैसे की तंगी से जूझ रही है। इस वजह से देश की सरकारी संपत्तियों को या तो बेचा जाएगा या फिर लीज पर दिया जाएगा।